तो हाय फ्रेंड, आप में से जितने भी लोग अन्य कंपनियों से बीएसएनएल में जो भी सिम पोर्ट करा रहे हैं उनके पास एक ट्राई की तरफ से नोटिस भेजा जा रहा है। अगर आपने अभी तक सिम पोर्ट नहीं कराई है तो आपको नोटिस आएगा, या फिर जिन लोगों ने करा चुके हैं तो उनके पास नोटिस हो सकता है इस तरीके से पहुंचे। क्या नोटिस आ रहा है? ये नोटिस ट्राई की तरफ से भेजा जा रहा है। ट्राई यानी कि telecom regulatory authority of India, इसको हम ट्राई बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में। यह एक सभी कंपनियों को इसके रूल के मुताबिक ही चलना होता है। अगर कोई भी कंपनी ट्राई के रूल के मुताबिक चलती है तो वो उनको नोटिस देके उनको जो है उनका जो लाइसेंस है वो सस्पेंड भी कर सकता है। ट्राई की अथॉरिटी होती है, उसी के नियम अनुसार सभी कंपनियां चलाई जाती हैं। इसमें हो ये रहा है कि आपने जो भी नंबर अभी बीएसएनएल में आप गए हैं उसके व्हाट्सएप नंबर पर आपको एक मैसेज प्राप्त होगा, यानी कि एक नोटिस आएगा। एक नोटिस में क्या लिखा होगा? इसमें लिखा हुआ है कि dear customer, your SIM KYC has been suspended by TRAI, your SIM card will be blocked within 24 hours, call immediately. और उसमें एक मोबाइल नंबर भी दिया हुआ है। इसका मतलब ये है कि आपको, आपको ये हिंदी में भी आ सकता है। इसमें यह है कि जो आपने सिम खरीदी है उसकी जो केवाईसी है वो कंप्लीट नहीं हुई है और ये ट्राई ने आपको नोटिस भेजा है और 24 घंटे में आपकी जो सिम है वो बंद हो जाएगी, आपको केवाईसी करवानी पड़ेगी और ये नंबर है, इस पर आपको कॉल करना होगा। या फिर आपके पास कॉल या एसएमएस भी आ सकता है, उसके जरिए भी आपको ये सूचना दी जाएगी। मैं आपको बता दूं, ऐसे बहुत सारे नोटिस अलग-अलग तरीके के भेजे जा रहे हैं। इस तरीके से आप देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से हैं, कुछ इस तरीके, अलग-अलग तरीके के नोटिस हैं। इनके झांसे में आप बिल्कुल भी ना फंसें। अगर आप ये वीडियो पूरा नहीं देखते, इग्नोर करते हैं, तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो उसकी झांसे में फंस जा रहे हैं। मेरा काम यही है, मैं इस चैनल पर यही वीडियो डालता हूं कि आपको अवेयर कर सकूं, आपके साथ फ्रॉड होने से आपको बचा सकूं। कई बार घटनाएं ऐसी हो जाती हैं आपको जानकारी नहीं होती है और आपका जो खाता है वो भी आपका खाली हो जाता है, या फिर आपसे किसी तरीके से आपको कुछ ना कुछ झांसे में आपको फंसा दिया जाता है। अगर इस तरीके का कोई भी मैसेज आता है, देखिए ट्राई कभी भी आपको कोई भी मैसेज नहीं देगी केवाईसी से संबंधित, या कोई कंपनी भी आपको नहीं देगी। इस तरीके का अगर कोई मैसेज या कॉल आता है तो आप बिल्कुल इग्नोर, उस पर ध्यान मत दीजिएगा। आप अगर आपकी सिम वाकई में नहीं चल रही है या फिर जो है एक्टिवेट नहीं हुई है तो उसके लिए कस्टमर केयर को कॉल कीजिएगा, या फिर आपने जहां से सिम ली है उस डीलर के पास आप जाइएगा, वहां से सिम को एक्टिवेट कराइए। लेकिन इस तरीके की फ्रॉड में आप बिल्कुल मत फंसिएगा। कभी भी कोई भी कंपनी आपको कॉल खुद से नहीं कर सकती। इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें कि आपको बताया था कि आप जो भी सिम पोर्ट कराने जाएं उस पर आप ध्यान दें कि आप उससे पहले चेक कर लें कि आपके नाम पर कितनी सिम रजिस्टर्ड है। ये जरूर एक नियम अभी 2024 में लागू किया गया है कि अगर आपके नाम पर अगर 9 से अधिक सिम है तो आपको जो है उसके साथ जुर्माना भर सकता है। आप एक आधार कार्ड पर यानी कि एक व्यक्ति केवल अधिकतम नौ सिम ले सकता है, नौ से ज़्यादा सिम उसको नहीं दी जाएगी। आप में से जो भी लोग हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं उनको हम अवेयरनेस के ऐसे ही वीडियो लाते हैं जिसमें आपको फ्रॉड से बचाने संबंधित हम जानकारियां देते हैं, साथ में ही ऑनलाइन संबंधित सारी चीज़ें जो आप घर पर अपने मोबाइल से बैठे बैठे कर सकते हैं। आपको इसमें हमारे चैनल में ऐसे वीडियो मिलते हैं जिसमें आप बहुत पैसा भी बचा सकते हैं, आपको भटकना भी नहीं पड़ेगा। कई सारी ऑनलाइन संबंधित चीज़ें, आई कार्ड, इस संबंधित हमारे चैनल पर वीडियो मिलते रहते हैं और आपको अवेयर रखने का हम पूरा काम करते हैं। पूरे चैनल पर हमारे वीडियो देख लीजिएगा, एक भी वीडियो ऐसा नहीं मिलेगा जिसमें आपको कोई फ्रॉड संबंधित जानकारी या, या ऐसा कुछ दिया गया हो जिसमें आपको कोई गलत इन्फॉर्मेशन, हम आपको सही इन्फॉर्मेशन देते हैं। तो हमारे चैनल से जरूर जुड़िएगा और आपको अगर हमारे चैनल से जुड़ते रहते हैं तो आपको कभी भी ऐसी कोई दिक्कत कभी भी नहीं आने वाली है।